karwChoith के दिन मैं अच्छे से नहीं तैयार होती तो मेरे हस्बैंड का रिएक्शन क्या कैसा होता। क्या है कि मेरे हस्बैंड है ना मेरे लिए पिंक कलर का लहंगा खरीदे थे। वो सोच रहे थे कि मैं karwChoith में पिंक कलर का लहंगा पहन के अच्छे से रेडी हूँ, लेकिन उस दिन क्या हुआ ना गाइस, बुटीक ने मेरा ब्लाउज इतना ख़राब कर दिया था, मेरे हस्बैंड का मन दुखी हो गया था। फिर है ना बुटीक वाली ने फिर दोबारा एक घंटे में है ना karwChoith के दिन ब्लाउज़ बना के दिया और इनका भी है ना कपड़ा है ना एक घंटे में है ना सिला कर आया। इनके ऑफिस के लोग इनका कपड़ा सिलवा के ला के घर पे पहुंचा दी। तो मैंने सोचा ना मेरा मन दुखी हो गया था, कपड़ा उपड़ा भी मेरा है ना अच्छा से नहीं रेडी हुआ था, ब्लाउज ख़राब हो गया था। तो मैं है ना सोची कि अपने से कुछ भी साड़ी वाड़ी पहन के तैयार हो जाऊंगी, लेकिन मेरे हस्बैंड मार्केट गए, वहाँ से है ना पार्लर वाली ज़बरदस्ती पार्लर वाली कर लिए और लेकर घर आए और पार्लर वाली से मेकअप करवाने लगे। गाइस वो चाहते थे ना कि मैं पिंक लहंगा पे बहुत ज़्यादा सुंदर दिखूं। बहुत लोगों को तो मैं सुंदर नहीं लग रही थी, बहुत लोग बोलते हैं इतना सिंगार ये वो इतना मेकअप क्यों करती हो। तो गाइस मैं बता दूं कि karwChoith और सुहाग वाले दिन लोग मेकअप नहीं करेंगे तो कब करेंगे। मेकअप करना औरतों का हक है। मेकअप में क्या होता है, मैं तो सिंदूर और बिंदी और लिपस्टिक भी लगा लेती हूँ तो आप लोग कहते हो कि मेकअप करती हूँ। यहाँ पे मैं मेकअप कर रही थी तब तक मेरे हस्बैंड है ना पूरा karwChoith का पूजा का सामान और सब स, मतलब सजा दिए थे अच्छे से। मेरे हस्बैंड मेरे लिए ये वाला टीका वोका भी खरीद कर लेकर आए थे। मेरा इस ड्रेस का कोई मैचिंग मैंने ज्वेलरी नहीं खरीदी थी, उन्होंने ख़रीदा। उनको है ना बहुत अच्छा ये सब चीज़ों का बहुत ज़्यादा शौक़ है। वो है ना मुझे है ना इंटरनेट से फ़ोटो निकाल के दिए थे ना कि तुम है ना जुड़ वो बना लेना, लंबा चोटी सजवा लेना और उसमें है ना नई दुल्हन की तरह सजना। तो गाइज़ आप लोगों को मैं अच्छी लगूँ या ना लगूँ, मैं बार बार आप बहुत लोग मुझे बोल रहे थे कि ये लगती है भूतनी लग रही है, डाइन लग रही है, ये लग रही है, वो लग रही है, लेकिन मैं बार बार अपने हस्बैंड से बोलती हूँ, जब डीमोटिवेट हो जाती हूँ तो वो बोल रहे थे नहीं कोई कुछ भी कहे आप मेरे लिए बहुत अच्छी लग रही है। तो यहाँ पे मैं रेडी सेडी हो गई। गाइस मुझे है ना ये लोग है ना दो घंटे में रेडी किए, मेरे पास इतना पेशेंस शक्ति नहीं होता है कि मैं दो घंटे तक बैठे रहूँ। मेरा जूड़ा भी बन गया और इन्होंने चोटी खरीद कर लाया था, पार्लर वाली ने लिख के दिया था कि ये ये चीज़ आप खरीद कर लेकर आए और लेकर ये चले आए। और मेरा यहाँ पे मैं सज रही हूँ। गाइस कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना। और मेरा उधर पूजा का सामान भी रेडी हो गया है और मैं भी यहाँ पे रेडी हो गई हूँ, मेरे हस्बैंड भी रेडी हो गए, दोनों पिंक पिंक, मतलब उनका है ना थोड़ा मेरे ड्रेस से अलग मैचिंग है, लेकिन यहाँ पे मैं देखो रेडी हो गई। तो किसको किसको इतना रेडी होना पसंद है? मैं तो karwChoith और तीज में रेडी होती हूँ, जो मुझे कुछ भी कहे, कोई कुछ भी कहे, लेकिन मुझे इतना रेडी होना दुल्हन की तरह पसंद है और मेरे हस्बैंड को भी पसंद है। तो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।